नमस्कार भाइयों, Gaurav Dubey की वीडियो में आज आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में आपके सामने लेकर आया हूँ renault की तरफ से आने वाली 7 सीटर कार जो कि है renault की triber. और आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि renault की triber में आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, अंदर क्या कितनी स्पेस मिलती है, गाड़ी की प्राइसिंग क्या है और कैसा क्या इंजन इस गाड़ी में आपको देखने मिल जाता है। तो ये सब चीज़ें आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलते हैं, शुरू करते हैं वीडियो को। आप सबसे पहले बात करें इस गाड़ी की वेरिएंट्स की, तो इस गाड़ी में आपको टोटल 4 वेरिएंट्स आते हैं, RXE, RXL, RXT, RXZ। और ये गाड़ी आपको डुअल टोन में भी देखने मिलती है जो कि ये खड़ी है। और हमारे सामने जो खड़ी है वो है RXL variant यानी सेकंड बेस वेरिएंट। तो सेकंड बेस वेरिएंट में आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, ये सब चीज़ें आज बात करने वाले हैं। तो चलते शुरू करते हैं वीडियो को। अब सबसे पहले अब बात करें इस गाड़ी की की, तो इसमें आपको जब सेकंड बेस में की मिलती है तो कुछ ऐसी की मिलती है जिसमें आपको लॉक अनलॉक की फंक्शन देखने मिलते हैं और यहाँ renault का लोगो और फिजिकल की आपको यहाँ देखने मिलती है। और अगर आप इसका टॉप वेरिएंट लेते हैं, टॉप वेरिएंट में आपको यहाँ की कार्ड देखने मिलता है इस गाड़ी में, जो कि बढ़िया चीज़ है। जैसे ही आप गाड़ी के पास जाओगे तो गाड़ी अनलॉक हो जाएगी, जैसे ही गाड़ी से दूर आओगे तो गाड़ी लॉक हो जाएगी। ये फीचर आपको उसमें देखने मिलते हैं। अब बात करें गाड़ी की फ्रंट डिज़ाइन की, तो यहाँ आपको कुछ ऐसी डिज़ाइन देखने मिलती है इस गाड़ी की। अब बात करें गाड़ी के हेडलैम्प्स की, तो यहाँ आपको कुछ ऐसे हेडलैम्प्स देखने मिलते हैं। यहाँ आपको DRL वगैरह कुछ नहीं मिलती है, पार्किंग लाइट्स और कुछ ऐसे टर्न इंडिकेटर्स यहाँ आपको प्रोजेक्टर में इसके हेडलैम्प देखने मिल जाते हैं। नीचे बात की तो यहाँ आपको कोई भी फॉग लैंप्स वगैरह देखने नहीं मिलते हैं, फॉग लैंप्स आप लगवा सकते हैं। वैसे DRL गाड़ी की यहाँ आती है, जैसे कि उस गाड़ी में आपको दिखते हैं ना, यहाँ DRL लगी हुई है। नीचे बात की जाए स्किड प्लेट की, तो यहाँ आपको लगभग मतलब यहाँ आपको स्किड प्लेट है जो ब्लैक कलर में ही मिलती है, यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं मिलता। ग्राउंड क्लियरेंस की बात की तो यहाँ कुछ इतने ग्राउंड क्लियरेंस देखने मिल जाते हैं। नीचे से कुछ गाड़ी ऐसी दिखती है। फ्रंट ग्रिल की बात की जाए तो यहाँ आपको जो ग्रिल मिलती है सेकंड बेस में, तो यहाँ आपको ऐसी नॉर्मल ग्रिल मिलती है, renault का लोगो। अगर आप ऊपर वाले वेरिएंट में जाते हैं तो यहाँ आपको क्रोम का वर्क देखने मिलता है। तो अब आते हैं साइड से, और साइड से बात करें गाड़ी की, तो साइड से गाड़ी का लुक कुछ ऐसा आता है, कुछ इतने mm का व्हील बेस आपको देखने मिल जाता है। ओवरऑल लेंथ गाड़ी की कुछ इतने mm है। बात करें गाड़ी के टायर साइज़ की, तो यहाँ जो गाड़ी का टायर साइज़ है 165 80 R14, यानी यहाँ आपको 14 इंचेस के स्टील रिम्स मिलते हैं, जिसके साथ आपको यहाँ व्हील कवर भी देखने मिलते हैं। क्वालिटी ठीक ठाक है। यहाँ आपको इसका टर्न इंडिकेटर्स मिलता है। अगर आप टॉप वेरिएंट लेते हैं तो जो टर्न इंडिकेटर है वो आपको यहाँ देखने मिलता है। इसके ORVM से आपको यहाँ क्लैडिंग्स मिल जाती है बम्पर्स पर, फेंडर्स पर, लेकिन यहाँ डोर्स के नीचे क्लैडिंग वगैरह कुछ नहीं मिलती। तो साइड से गाड़ी कुछ ऐसे दिखती है। अब बात करें गाड़ी की डोर हैंडल्स की, तो यहाँ आपको बॉडी कलर में नहीं ब्लैक मिलते हैं, वो भी मैट ब्लैक में, पियानो ब्लैक में नहीं मिलते हैं इसके डोर हैंडल्स। ORVM आपको इंटरनली एडजस्टेबल मिलता है, इलेक्ट्रिकली नहीं मिलता है, ना फोल्डेबल ना कुछ, आपको मैनुअली इसको एडजस्ट करना पड़ेगा। पीछे से बात कुछ हो गई ऐसी। यहाँ आपको कुछ ऐसा क्वार्टर पैनल देखने मिल जाता है, रूफ रेल्स मिलते हैं जो कि नॉर्मल ब्लैक कलर में है, ज़्यादा कुछ नहीं है। एंटीना आपको यहाँ नॉर्मल देखने मिलता है, बड़ी सी डंडी।
तो अब चलते हैं गाड़ी के पीछे और बात करें गाड़ी के पीछे आपको क्या क्या देखने मिलता है। तो कुछ ऐसे आपको यहाँ टेल लैंप्स देखने मिल जाते हैं। हाँ, और renault की गाड़ी में अगर आप रिवर्स लाइट की बात की तो यहाँ आपको केवल एक ही जगह इसमें रिवर्स लाइट देखने मिलती है, जो कि ड्राइवर साइड। इस साइड की रिवर्स लाइट आपको देखने नहीं मिलेगी। अब बूट स्पेस की बात की जाए इस गाड़ी की और थर्ड रो वगैरह की, तो वैसे ही जो इसकी सीट्स है आप इसको निकाल के अलग भी कर सकते हैं। तो इस गाड़ी की जो सीट्स है वो निकली हुई है। और बूट स्पेस की बात की जाए, जब गाड़ी की सीट निकल जाती है 625 लीटर का बूट स्पेस आपको देखने मिलता है। अगर आप यहीं सीट्स को लगा देते हैं तो आपको मात्र 84 लीटर का बूट स्पेस यहाँ देखने मिलता है। अब यहाँ तो सीट्स है नहीं, इस गाड़ी में सीट्स है, तो इस गाड़ी का आपको रो वगैरह बता दूंगा कि कितनी क्या स्पेस है इसमें थर्ड रो में। और ज़्यादा ऐसे ताकत वगैरह लगानी नहीं पड़ रही इसको लगाने के लिए। यहाँ आपको renault की बैजिंग मिल जाती है, triber की बैजिंग आपको यहाँ देखने मिलती है, renault का लोगो। पीछे आपको कोई भी वाइपर, डिफॉगर, वॉशर वगैरह कुछ नहीं मिलता। यहाँ आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प देखने मिलता है। और इस गाड़ी में आपको केवल 3 रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने मिलते हैं, चाहे आप गाड़ी का टॉप वेरिएंट ले लो, चाहे आप बेस वेरिएंट ले लो, कुछ ऐसा ही है। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और बात करें गाड़ी के अंदर कितनी क्या स्पेस है, कैसे क्या फीचर्स हैं, ये सब चीज़ें। अब सबसे पहले बात करें गाड़ी के डोर पैनल्स की, तो यहाँ आपको डुअल टोन में डोर पैनल्स देखने मिलता है। और यहाँ आपको जो पावर विंडो के कंट्रोल्स मिलते हैं ड्राइवर साइड केवल आगे के ही मिलते हैं, पीछे वाले अलग हैं, पीछे वाले पीछे से ही करने पड़ेंगे। मतलब अगर आप सेकंड बेस लेते हो तो यहाँ आपको पावर विंडो केवल आगे साइड ही मिलेंगे, मतलब आगे साइड तो मिलेंगे, पीछे साइड ही मिलेंगे, लेकिन जो पीछे वाले एडजस्ट होते हैं आगे वो नहीं मिलेंगे। कुछ ऐसा सिस्टम है। यहाँ आपको स्पीकर मिल जाता है, बॉटल होल्डर, कुछ इतनी स्पेस, नॉर्मल डोर ओपनर, यहीं इसका जो नॉब दिया गया है ये ठीक है। अब यहाँ जो सीट्स है आप इसको हाइट एडजस्टेड नहीं कर सकते, नॉर्मली एडजस्टेड आपको यहाँ देखने मिलती है। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर, बात करते हैं गाड़ी के अंदर आपको क्या क्या फीचर्स देखने मिलते हैं। तो अब अंदर आ चुके हैं, बात करें गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील की, तो यहाँ आपको कुछ ऐसी स्टीयरिंग व्हील देखने मिलती है जो कि बिल्कुल नॉर्मल सी है, बस गाड़ी चालू ना हो जाए, प्रॉब्लम दिक्कत यही रहती है। हाँ, इग्निशन हो चुका है, इग्निशन ऑन हो चुका है, कुछ ऐसा एनिमेशन आपको देखने मिलता है। अब स्टीयरिंग की बात की तो यहाँ आपको जो स्टीयरिंग व्हील मिलती है कैसी टिल्टेड मिलती है, टेलीस्कोपिक। तो जो नई गाड़ी रहती है उसमें तो भाई बहुत ताकत लगानी पड़ती है इसको एडजस्ट करने के लिए, तो यहाँ आपको केवल टिल्टेड स्टीयरिंग व्हील देखने मिलती है इस गाड़ी में। अब इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात की जाए तो यहाँ आपको कुछ ऐसा ब्लूटूथ कनेक्टेड इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने मिलता है। यहाँ आपको इसके पावर वगैरह यहाँ से चालू हो जाओगे तो रेडियो वाला सिस्टम है, यहाँ से आप ट्यूनिंग सेट कर सकते हो, वॉल्यूम वगैरह आप मतलब यहाँ से इसके वॉल्यूम वगैरह बढ़ा सकते हो, ये सब चीज़ें ऐसी रहती है। नीचे आपको ये बटन्स मिल जाते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए। <laughs> अरे वाह, ये तो ऐसा लग रहा है मतलब USB port यहाँ कुछ ऐसा दिया गया है, मैं सोचा ही है क्या किस चीज़ का है, तो बढ़िया चीज़ है ये। नीचे कुछ आपको AC के कंट्रोल्स देखने मिल जाते हैं जो कि नॉर्मल वाली AC है। कुछ इतनी स्पेस, अगर आप टॉप मॉडल लेंगे तो यहाँ इसके पुश स्टार्ट बटन, नीचे फिर से कुछ इतनी स्पेस है, एक 12 वोल्ट का पावर आउटलेट। यहाँ आपको कुछ ऐसा गियर नॉब देखने मिल, यहाँ आपको कुछ ऐसा गियर नॉब देखने मिल जाता है जो कि 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है। और ट्रांसमिशन की बात की तो यहाँ आपको EasyR AMT का भी ऑप्शन देखने मिलता है जो कि 5 स्पीड मैनुअल में 5 स्पीड में है। अब नीचे बात की तो यहाँ आपको 2 कप होल्डर्स मिल जाते हैं, कुछ इतनी स्पेस मिल जाती है। अगर आप टॉप मॉडल लेते हैं तो यहाँ मतलब ढका हुआ मिलता है और कूल्ड मिलता है। यहाँ बात की जाए ग्लव बॉक्स की तो कुछ इतना डीप ग्लव बॉक्स आपको देखने मिल जाता है जिसमें आपको कंपार्टमेंट डिवाइड किए गए, यहाँ कुछ अलग रख सकते हैं, यहाँ कुछ अलग रख सकते हैं। एक ग्लव बॉक्स आपको यहाँ भी देखने मिलता है, लेकिन मे बी RXL variant है इस वजह से ये ओपन नहीं हो रहा है। कुछ ऐसे AC vent से गाड़ी के। अब बात करें गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको कुछ ऐसा देखने मिलता है जो कि टोटली डिजिटल है, लेकिन TFT display वगैरह इसमें नहीं आती है। लेफ्ट साइड बात की जाए तो इस गाड़ी में आपको टैकोमीटर देखने मिलता है, राइट साइड आपको इसका फ्यूल गेज और यही आपको टेम्परेचर गेज देखने मिलता है। बात की जाए इसकी MID की तो MID में आपको स्पीडोमीटर मिलता है, instantaneous fuel economy, average fuel used, average दूसरा भाई टाइमिंग यहाँ से सेट कर सके, trip A trip B, range वगैरह, ये सब चीज़ आपको यहाँ इन्फॉर्मेशन देखने मिलती है। अब और बात की जाए गाड़ी के अंदर से तो यहाँ आपको जो अपहोल्स्ट्री मिलती है वो आपको लेदर में नहीं मिलती, फैब्रिक में भी मिलती है, लेकिन डुअल टोन में मिलती है। और यहाँ आपको जो ड्राइवर साइड और को ड्राइवर साइड के जो हेडरेस्ट हैं वो आपको इंटीग्रेटेड मिलते हैं, एडजस्टेबल नहीं मिलते। वैसे ही यहाँ सब कुछ ठीक ठाक है। अब चलते हैं गाड़ी के पीछे और बात करें स्पेस वगैरह की, कैसी की गाड़ी में स्पेस है। तो आगे की जो सीट है वो मेरे हिसाब से एडजस्टेड है। पीछे बात की जाए तो पीछे <clears throat> वैसे देखो मिडल वाली रो है, उसमें आपको जो सीट्स मिलती है वो बढ़िया मिलती है। हेडरेस्ट जो आपको मिलता है एडजस्टेबल मिलते हैं। वैसे यहाँ से आप इसको सीट को आगे पीछे कर सकते हैं, तो इससे क्या है कि जो थर्ड रो की स्पेस है वो बढ़िया मिल जाती है। हेडरूम की बात की जाए तो हेडरूम आपको बहुत ज़्यादा सफिशिएंट है। पीछे बात की जाए AC vents, तो यहाँ आपको सेकंड बेस में AC vents नहीं आते हैं। बस ये अच्छा है कि यहाँ आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक वाला आपको नॉर्मली सिस्टम देखने मिलता है। वैसे इसमें एक चीज़ और है, लॉक अनलॉक करने के लिए आपको पहले वहाँ से दबाना पड़ेगा, तब जाके गाड़ी लॉक या अनलॉक होती है। अगर आप यहाँ से लॉक कोशिश कर लो खोलने की, ओपन करने की, तो ये दिक्कत बनी रहती। इस गाड़ी में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल भी आता है। सेफ्टी के मामले में हर चीज़ बढ़िया है। अब वैसे यहाँ AC vents की बात की तो AC vents तो आपको यहाँ आते नहीं है, सामने से ही जितना थ्रो है गाड़ी का AC का वही पीछे तक आपको देखना पड़ेगा, झेलना पड़ेगा कितना क्या थ्रो रहता है। और वैसे ही अगर टॉप मॉडल की बात की तो यहाँ को जो टॉप मॉडल में यहाँ आपको एसी वेंट्स मिलते हैं और पीछे शायद ऊपर वगैरह मिलते हैं। ग्रैब हैंडल्स आपको यहाँ सब जगह दिए गए हैं। चलो ठीक है, अब बात करें गाड़ी के इंजन की। वैसे स्पेस की बात की तो स्पेस उस गाड़ी में आपको बताता हूँ कि उस गाड़ी में स्पेस कितना है। गाड़ी चेंज की है क्या है, उसमें थर्ड रो में सीट्स नहीं थी, अब यहाँ थर्ड रो में जो सीट्स है उसमें चलते हैं। तो उसमें चलने के लिए आपको पहले यहाँ से इसका सब खोलना पड़ेगा। हेडरेस्ट इसका कुछ ज़्यादा ही ऊपर है, वो एडजस्ट हो जाएगा। हाँ, तो आपको यहीं से ऐसे चलना पड़ेगा। स्पेस वगैरह देखो, वैसे बाय the way price के हिसाब से स्पेस बढ़िया है अगर दूसरी कार से कंपेयर किया जाए। अगर वहीं आप 18-20 लाख की अल्काजार ले लो तो अल्काजार में आपको मिडिल रो में भी स्पेस नहीं मिलती है, और यहाँ मिडिल रो में अच्छी स्पेस है और जो सीट्स है वो भी आगे पीछे हो जाती है और इतनी स्पेस आपको यहाँ मिलती है, मतलब पीछे सफिशिएंट है। मतलब अगर आपका छोटा परिवार है, मतलब छोटा 6 लोग हैं घर में, 6, 2 आगे 3 पीछे 2 7, मतलब 7 लोग आप यहाँ आराम से जा सकते हैं। वैसे अगर छोटे बच्चे हों, छोटे छोटे ज़्यादा नहीं है, जैसे छोटे बच्चे 3 यहाँ बैठ जाएंगे, 4 यहाँ बैठ जाएंगे, 2 आगे बैठ जाएंगे, तो यहाँ आपको कंफर्टेबल मिल जाएगा। और एसी वेंट्स आपको यहाँ मिलते हैं टॉप वेरिएंट में। तो कुछ ऐसा हाल है गाड़ी का। अब बात करते हैं गाड़ी के इंजन ऑप्शंस की, तो कितना के इंजन आपको यहाँ देखने मिलता है, चलते हैं बात करते हैं आगे। और पीछे से और एक दो चीज़ और बताना भूल गया कि यहाँ वो कुछ नहीं स्पेस मिल जाती है, कुछ सामान रख सकते हैं। 12 वोल्ट का पावर आउटलेट आपको यहाँ देखने मिलता है और राइट साइड कुछ नहीं मिलता। पीछे आपको यहाँ सीट बेल्ट मिलते हैं और इसकी जो हेडरेस्ट है वो एडजस्टेबल देखने मिलते हैं, तो ये चीज़ बढ़िया है। फाइनली बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन ऑप्शन की, तो इस गाड़ी में आपको केवल एक ही इंजन आता है जो कि 1 लीटर पेट्रोल इंजन आता है, वो भी एनर्जी वाला। और पावर रेशियोज़ की बात की जाए तो यहाँ आपको 72 bhp की पावर मिलती है और 96 Nm का टॉर्क इस गाड़ी में आपको देखने मिल जाता है। अब बात करें इस गाड़ी की प्राइसिंग की एक्स शोरूम जबलपुर के हिसाब से, तो स्क्रीन में मेंशन हो रही होगी। अब चलते हैं, करते हैं वीडियो को यहीं एंड। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, tata.